दोस्तों, दोस्तों, इस वीडो में बात करेंगे, फोन चोरी होने के बाद, पुलिस हमें क्यों वापस नहीं दे पाते हैं, आखेंर रीजिन क्या होता है, हम एफार तो कर देते ह guarantees हैं, लेकिन जयदा-तर केस्ट में ऐसा देखा गया है, पूलिस फोन को वापस नहीं ला पा के बाद आप उसे ट्राक भी कर सकते हैं जब तक आप फोन को ढूंड ना लेते तब तक आपका फोन आपके अंडर में रहेगा चूरी होने के बाद भी नावास कर दोस्तो में सुरिस मार मिश्टन डेटेक में आप सभी का स्वागत है तो चले दोस्तो वीडियो को सुरू करत केसे दोस्तों उसके आई-म-ई नंबर से हमारा फोन का जो IMEI नंबर होता है इसी के तुछी वो ट्रैक करते हैं पुलिस खुद ट्रैक नहीं करते बलकि पुलिस के पास बहुत सारे साइब और सिकुूरूटी एक्सपर्त होते हैं जिसे की मैं अरे नहीं में इतना बड़ा इंस्टेग्राम पर ही आपको यह सब पता सकता हूं कि मैं क्या क्या कर सकता हूं अगर दोस्तों साइबर सेकूरिटी से लिलेटेड आपको कुछ भी पूझना है तो नीचे मैंने मेरा इस्टेग्राम का लिंक दिया है आप जाकर मुझे वहाँ से फॉलो करके डेम करके मुझे पूछ सकते हैं और दोस्तों फेस्बूक हैक, इंस्टेग्राम हैक यह समय नहीं करता है मैं इंस्टेग्राम पर ही डेम पर बात करूँगा दोस्तों हमारी फोन को IMEI नंबर से ट्रैक कर पाते हैं यहां दोस्तों अक्सर चूरी होने के बाद सबसे पहले क्या करते हैं फोन को स्वेच अप कर देते हैं उसके बाद किसी भी अच्छे थेकर के बाद जाके IMEI नंबर को किसी भी तरह से बो चैंज कर लेते हैं लेकिन अगर हैकर नहीं है इसके बदिसे पूलिस हमें अक्सर ट्रैक कर के नहीं दे पाता है फो बोबाइल दोस्तों, मैं आसा करता हूँ आप लोग precio को यह समझ में आ गया होगा कि अक्सर पूलिस हमें चोरी किया गया फोन को ट्रैक कर के क्यू ź नहीं दे पाता है दोस्तो ऐसे एक तरीकर है जिसका मदर्स से आफ चोरी किया गया फोन को आसा नहीं से ड्şao जा सकता है लेकिन चोरी होने पहले यानि कि अभी से आप अगर उस फोन में वो तरीकर को आज़मात नहीं हो तो साथ ही चोरी होने के बादा कुछ भी नहीं कर सकेंगे इसलिए चोर तरीका में अगले वीडियो में बता दूंगा और हाँ दूस्तों याद रखना नीचे मेरा इंस्ट्राग्रम का लिंक दिया गया है आप जाकर वहां से मुझे फॉलो करके डियम कर सकते हैं दूस्तों आज के लिए बस सिता हैं अगर आप कोई वीडियो अच्छा लाया तो ल सब्सक्राइब बने के साथ सब्सक्राइब करें वह भी आल वाला है मिलता है अगले किसी वीडियो में तब तक के लिए जय हैं